सरोकार कहा जा रहा है कि भारत में यह पूर्ण चंद ग्रहेड केवल पूर्वी हिस्सों में ही दिखाई देगा इस उन्तिम चंद ग्रहेड को कोलकता, सीली गुड़ी, पटना, राची, गुवहाटी में देखा जा सकेगा इसके अलावा ग्रहेड में पहले मंदिर के कपाट भी बन कर दिये गए हैं जो की 7 बजे के बाद स्रधालों के लिए ग्रहड के बाद दोबारा से खोले जाएंगे साथ ही इस बार ये चंद ग्रहड भारत में आंशिक रूप से दिखाई देगा चंद ग्रहड के साथ कार्तिक पूरिमा की सुभा से गंगा इसनान के लिए भी लाखों की संख्या में स्रधालों ने आस्था की डुक्की लगाई है इस पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ गोरकपुर से हिमांसु जुडेंगे और गाजियाबास से प्रवीन जुडेंगे सबसे पहले रुख करेंगे प्रवीन का प्रवीन आज साल का आखरी चंद्रग्रहन लगने जा रहा है वहीं आज लाखों की संख्या में आस्था की डुक्की भी लगाई जाएगी चोटी गंगा है गाजबाद में जहां पर मुराद्दगर पेहले वहाँ पर सुभा ते ही लोगों ने जो आस्था की डुक्ची ने वहाँ पर लगाई खास्वर्प क्यूंगे चंद्रग्रहन पर पहले ही आज़ागी डुक्की लगा लेना चाहते हैं खास्वर्प क्योंकि सुटर काल मना जाता है इसको कहीं न कहीं तो जो मंदिरों के कपाट है वह भी तुबाते ही बंद कर दिये गए जिसमें कि जो त्रधालू है आब वो चंद्रग्रहन के बाद ही वहाँ पुजागर पाएगी उससे पहले सभी जितने भी मंदिर हैं उस लोगों ने जो तेवार के मतलब जो इस तरह से पैस्टिवाल थे उसको लेकर भी लोगों ने उससे पहले आट बज़े से पहले ही तारी चीज़े निशाली तूकि चंद्रग्रहन दो बच के तीस वेड़ पेज लगने वाला है गाजियाबाद के अंदर में जीए प्रवी बैठे हुए थे और उसके बाद लोगों ने आथा की लगानी सुरू कर दी इसके बाद जैते ही आठ बच आते हैं उसके बाद ही दीरे-दीरे करके जो खाटों पर भीर थी वहां से खतम होने लगी क्योंकि ग्रहन लग गया था पाड़े आठ बजे का समय बताय गया था ग कर दो जो आस्था की दुक्की है वो काफी भवे देखने को मिली गाटों पर क्यूबी काफी भीर हुमरी हुई थी वहां गाज़बास पर फिनकी खालब जे प्रविन कर नगे गोरुकरिंगे गोरकपूर से हिमानु का हिमान्सु आज साल का आखरी चंद्ग्रहन लग रहा पुरिपर से कपाट को पंचर भी आगया है तहीं कोई देव फूजा नहीं हो रही है तरहीं लोग मंदिनों से बाहर हैं अब जब सक्काल चलेगा तो आगली संद्रहान है और आज जो है आज बच्के बीच में जाएगा जो कि आज बच्के बीच में सक रहेगा तो ऐसे में जो हिंचा पहले तूसलों से झाल माना तो खेसिxi में तो उससे ही यही नहीं हो जो हमार किया भाद आगये मंदिल से तपाग भंख़कर को रहें जब तक शुजा खतय है यह सम्हे से झाल लोग टाम महामिजडे ऑन जापねश कर रहें घून गलता रहें दृ बाद कि तपेज की जान जायता है चाहिए हो चावल हो आटा हो उनको दान भी दिया जा रहा है वहां पे लिए जान जारा है हमानसु चंद ग्रहंड को लेकर कई तमाम बानताएं है वहीं विज्ञान के नुसार देखे तो यह खागोली घटना है मैं से अग्रान लगता है लेकिन इसी संद्रमा और दिया जाते हैं एक समानता देखावे तो इसी संद्रमा और तूरी के भी स्मय आती है जिसे संद्रमा के उपर रौसी नहीं परकी है इस वज़े से जो है संद्रहन लगता है लेकिन इसी सनातन धर्ण में साफिर मानेता है ऐसे मंदिरों के ज्वाद जो है सपाज बंद दर दिये जाते हैं तो जी एक बार फिर से रुख करेंगे प्रवीन का प्रवीन रुक गाजियाबाद में कैसा महौल देखने को मिल रहा है कैसा असर दिखाए देगा क्या कुस तैयारियां कर ली गई है लेकि गाजियाबाद की बात करें तो गाजियाबाद में अभी जो तुछारू रूफे लोग आपर निकल ले आ रहे जा रहे है क्योंकि अभी चंदग्रेहर का जो असर दिखने को मिल आए हैं आपर पहीना के जो बादल है घट्टे में तिक रहे हैं आपर किसी ना के दूसरी बात यह है कि गर्वती महिलाओं को खासवर पर इस ते तुर रहना पड़ेगा तो पहेना कि जो गर्वती महिलाओं जो रहती है उन्ते ओपर खासा यह असर देखने को मिलता है चंदग्रेहर का जीज जे ब्रवीन चलेंगे हमांसू के पास हमांसू भारत की की इस सो में इसका ज्यादा आसर देखने को मिलेगा है कि जआरश में पूर के से यह है तो बerei कि वादे श की अशरी की रास्वादी यहां वी थी सहरा संदिक्सर प्रवी गराहन से लहावड़ें एजिंशरी वारत तो पूरी यूरोप एस्यास यां तिनी चैनली अक्षडिंए हेवानसु इसका गोरकपूर में का वसर देखने को मिलेगा? कर देखने को मिलेगा? पानी होता है, इसको बदल दिया जाता है, जो भी रखा हुआ पानी होता है, जो बदल दिया जाता है, इसको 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 बदल दिया जाता है, और इसे हैं तो बदल देते हैं पानिते हैं। इस सपी तर昨र रहाण देता है। ऐसे पड़ावन के वतायश्या जाता मिया थिए तक परोजों का मानना है खाज़ तरह थाज नोग ते दो गया विए कर दोगोर पास जाएंगे और अप्रें आख्यूं आख्यों आख्यार गर्ष भावरा फुरी तरह बरुट्री श्यार लोगों आख पुड़ेगा जम जरहे लिए देखर जातेर जायेंगे और अप्री राख्यों के पर नजर रख चलेंगे प्रवीन के पास प्रवीन गाजियाबाद में चंद ग्रहण का असर कब से दिखना शुरू होगा और कब तक चलेगा में चंद ग्रहण की तो चंद ग्रहण की तो चंद ग्रहण को ले कर कापी उसाहित है याँ पर जो जो यहां के जो यहां के तांसद है, जर्नल विकेतिंग, वो भी काफी उसाहीत है, तो कहीं नगी चंद ग्रहन देखने हैं, जिस तरह से योगी आजितनाथ ने तूर ग्रहन को देखने के लिए शौप मंगाया था, जिस तरह से महाँ पर तैयारियां की गई तो यहां पर भी काफी उसाह करना पड़े तो इसको लेकर भी काता तयारिया की जाती है, तो चाने की होगा पर अपना-फ काना यह जो घुप सबस्पव के उपर जो यहां वário को डेकर लोग कर को घ्सी बाड़ेंगा, जिसने का जिसने कि पर पोई का ग्रहन के थान जो ह्मिना पता है, एफ लोग आप प्रवीन तमाम जानकारियों के लिए हमांशु आपका भी धन्याबाद भारत में चंद ग्रहड दिखेगा साल का आखरी चंद ग्रहड लगेगा भारत में भी देखा जा सकेगा चंद ग्रहड बता दें साल चोथा ग्रहड और अंतिम चंद ग्रहड है पंचांग के अनुसार आठ नवंबर को कार्टिक पूर्णिमा की भारत में इस चंद ग्रहड को देखा जा सकेगा इसलिए यहां सूतक काल भी मान होगा बताने की चंद ग्रहड का सूतक काल नौ घंटे पहले लागू हो जाता है इसलिए आज सूबह से ही सूतक काल शुरू हो गया था हमारे साथ कानपूर से हमारे समवादाता आनिल हम से जोड़ चुके हैं आनिल आज साल का आखरी चंद ग्रहड लगेगा जी पता दूँ कि यह साल का अंतिन चान ग्रह चंद हगण इसके अलावा का वटी कूर्मा का त्यवहार भी है और का्रती कूर्मा का त्यूहार जा रहा है सात नॉमबर को आट नौमबर को और साथ नॉमबर को साम चार वजे से आट वर सावा पांज तर पर जेता चैंग लग रहा है। कार्तिक पूर्णिमा को लेकर आज सुबह से ही गंगा इसनान के लिए श्रधालों की भीर देखी जा रहे हैं तो कानपूर में कैसा महल देखने को मिला कानपूर में गंगा घाट और जितने भी घाट हैं सभी भारी भीड है आला कि पुरे सहर में जगे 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 पे भीड को देखते हुए डैवर्जन लगाती हैं टीम ने इंतिजाम कर दी हैं और हाला कि कानपूर के जो मंदला आयों तो उन्होंने सवय महीं सब्सक्राइब को अपने संग्यान में लिया है और पुरी दुद्धों में लगे हुए हैं और सब्सक्राइब में काफी इस्तेवार को लेखके काफी पहले से ही रूची रही है जिसके चलते आज सुबह सही लगबग के तीन बजे से सारे घाटों पे भारी परी दिख लिए है और लोगो जो आज करने के बाद 9 और जिसे पहले लोग अपने घर को निकले आगे अला कि चंद्गरह के चलते कहीं ना कहीं जितने भी मंडिर है जितने भी इस्तान है सभी के कफाट बंद कर दिये जी अनिल कानपूर में चंदग्रहण का आसर कब दिखेगा और कब तक चलेगा चंदग्रहण का सुबह 5 बच के वाइस मेटा है और उसके पच्छे बच्छे लगब चंदग्रहण का समाफ हो जाएगा ऑला कि डियम ने चंद ग्रहण को देखने के लिए पुकता इंविजाम चंद ग्रहण को लेकर मंदिरों में क्या कुछ तैयारियां कर ली गई हैं अभी तब जो भी इसके नियम होते हैं उसके तहित मंदिरों के कपाट पुली जाएगा धनवाद अनिल तमाम जानकारियों के लिए भारत में चंद ग्रहण को देखा जा सकेगा इसलिए यहां सूतक काल भी मान होगा बतानी कि चंद ग्रहण का सूतक काल 9 घंटे पहले लागू हो जाता है इसलिए आज सुभा से ही सूतक काल शुरू हो गया था कहा जा रहा है कि भारत में यह पूर्ण चंद ग्रहन केवल पूर्वी हिस्सों में ही दिखाई देगा इस अंतिम चंद ग्रहन को कोलकता सिली गुडी पटना राची गुवहाटी में देखा जा सकेगा इस खबर पर हमारे साथ प्रियागराज से पवन जुडेंगे पवन आज साल का आखरी चंद ग्रहन लगेगा प्रियागराज में इसका असर कब से दिखेगा और कब तक चलेगा चुकि आज साल का आखरी चंदगहन लगना है और ऐसे में प्रियागराज में जितने भी मंदीर है उनके कपाड जो है वुबन कर दिये गये हैं चंदगहन खतम होने के बाद गंगा ललका छिरकाओ किया जाएगा और मंदीर में पूरे विधी विधान के साथ पुजा करने के बाद ही कपाड को खोला जाएगा अगा चंदगहन देखने की जाए तो प्रियागराज में चंदगहन देखने का जो है वो अभी तक ये नहीं हो पाया कि प्रियागराज में नहीं हाला कि आंतिक रूप से प्रिय जो और जगहों पर चंदग्यान को जो आज़ा सकता है प्रयागराज में जो अज़ा जाएगा अभी तक नहीं देखा गया है कि देखा जाएगा अला कि इसकी जो तैयारियां है वो कि जा चुकी है जितने भी मंदी जितने भी धार्मिक अनुष्थान वो बंद हुट किये ग होगा तो लोग पूजा पाट करने के बाद अपने घरों को वापस जाएंगे जी मेरी पवन संगम नगरी है प्रयागराज कार्तिक पूर्डिमा की सुभा से ही गंगा के इस नान के लिए श्रधालू की भीड देखी जा रही है तो प्रयागराज में इस रधालू में कैसा अधिपावली के दवरान 11 लाग दीपों से सजाए गया था संगम चटको और हजारों शद्धालू आयते जिले के तमावाला अधिकारी कैबिनेट मंतरी सहीत लोग आयते और आज कार्तिक पूर्णिमा है तो ऐसे में जो पूर्णिमा पर्व होता है लोगों का मानना है कि और यमना माश्रान करने से पूर्णिकी प्राप्ति होती है ता सुबह से संगम नोच पे हजारों शद्धालू है वो आ रहे है और जो यहां पर मंदीर है जैसे प्रमुक मंदिरों के कपाट बंद किये गए है चंदगाहर के बाद ही जब कपाट खोले जाएंगे तो जो ल कि अगर विज्ञान के नुसार से देखें तो इसे ख़गुली घटना मानी जाती है पावन आपको आवाज आ रही है पावन चंदग्रहण को लेकर कई सारी मानताई है वहीं अगर विज्ञान की नजर से देखें तो इसे ख़गोली घटना मानी जाती है बिल्कुल देखें जब चंदग्रहण या सूर्ग्रहण होता है तो लोगों में कई तरह की भ्रांतिया होती है लोग कई तरह की तोटके अपनाते हैं कहा जाता है कि तमाम तरह की इसमें जो धार्म का नुष्ठान अभूबंद किये जाते हैं तो इसके जो खगोली किया जो पुरारिक बात की जाए तो इसका एक अलग महत होता है लोगों में इसकी जो अतरह की बाते हैं वो देखने को मिलती है तो अतरह की रंग देखने को मिलते हैं अलग अलग स्थानों पर जी मैयुरी धनवाद पवंत अमाम जानकारियों के लिए खास रिपोर्ट में इतना ही देज़ दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी प्राइम पुष्पार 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 अब